नमस्कार, मैं Doctor Neelam Chaudhary, assistant professor, government law college Ajmer. आज हम एलएलबी थर्ड ईयर के fourth paper labour and industrial law second के बारे में बात करेंगे। हमारा जो टॉपिक अभी चल रहा है वो चाइल्ड लेबर, बाल श्रम से संबंधित है। बाल श्रम को समझने और उसमें कौन-कौन से नियम होते हैं उनको पढ़ने के लिए हम जिस एक्ट को पढ़ते हैं उसका नाम है the child labour prohibition and regulation act 1986, बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम 1986। तो इस एक्ट में कहा गया है कतिपय नियोजनों में बालक के नियोजन को प्रतिषेधित करने के लिए तथा कतिपय अन्य नियोजनों में कार्य की शर्तों का विनियमन करने के लिए अधिनियम भारत गणराज्य के सैंतीसवें वर्ष में संसद द्वारा निम्नलिखित रूप में अधिनियमित किया गया है। तो जो ये हमारा एक्ट है बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम, इसे कुल चार भागों में डिवाइड किया गया है। तो जो भाग वन है, पार्ट वन है, वो प्रारंभिक है, जिसमें हम लोग सेक्शन वन और सेक्शन टू के बारे में बात करते हैं। सेक्शन वन जो अधिनियम है उसका नाम बताता है, विस्तार और कब वह प्रारंभ हुआ उसके बारे में बताता है। सेक्शन टू परिभाषाओं के बारे में बताता है कि एक्ट में किन किन शब्दों का क्या क्या अर्थ लगाया जाए। उसके बाद आता है भाग दो। भाग दो बताता है कि बहुत सारे ऐसे उपजीविकाएं हैं, उनकी प्रक्रियाओं में बालकों के नियोजन में प्रतिषेध है, तो उसमें हम लोग सेक्शन तीन से लेकर सेक्शन पाँच तक पढ़ते हैं। पार्ट थ्री बालकों के कार्य की शर्तों का विनियमन करता है, जिसमें सेक्शन छः से लेकर सेक्शन तेरह तक बताया गया है। लास्ट में आता है पार्ट फोर, भाग चार, जो कि मिसलेनियस प्रकीर्ण है, जिसमें सेक्शन चौदह से लेकर सेक्शन छब्बीस तक बताया गया है। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि इस अधिनियम में कुल छब्बीस धाराएं हैं और उन छब्बीस धाराओं में सबसे पहले बात करते हैं हम लोग पार्ट वन की। पार्ट वन में सबसे पहले आता है सेक्शन वन, क्योंकि इसमें दो ही धाराएं हैं। सेक्शन जो वन है वो शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट की बात करता है कि जो अधिनियम है उसका संक्षिप्त नाम क्या है, उसका विस्तार कहाँ कहाँ पे है और यह कब प्रारंभ हुआ है। तो अधिनियम की धारा एक के अनुसार इस अधिनियम को बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम 1986 कहा जा सकेगा। इस अधिनियम का विस्तार संपूर्ण भारत पर है। इस अधिनियम के भाग तीन के उपबंधों से भिन्न उपबंध तुरंत प्रवृत्त होंगे और भाग तीन ऐसी तिथि से प्रवृत्त होगा जिसे केंद्रीय सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा निर्दिष्ट कर सकेगा और विभिन्न तिथियां भिन्न-भिन्न राज्यों के लिए तथा स्थापनों के लिए वर्गों के लिए नियुक्त किया जा सकेगा।
उसके बाद आता है सेक्शन टू, डेफिनेशंस, परिभाषाओं के बारे में बताता है कि इस अधिनियम में जब तक कि संदर्भ से अन्यथा अपेक्षित न हो। सबसे पहले आती है समुचित सरकार, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। इसके अनुसार केंद्रीय सरकार के नियंत्रण के अधीन एक स्थापन या एक रेल प्रशासन या एक महापत्तन या एक खान या तेलीय क्षेत्र के संबंध में केंद्रीय सरकार और अन्य सभी मामलों की दशाओं में राज्य सरकार से अभिप्रेत है। तो यहाँ पे कुछ उद्योग और उपजीविकाओं के साधन बताए गए हैं जहाँ जिन मामलों में अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट केंद्र सरकार होगी और अन्य मामलों में राज्य सरकार होगी। तो अगर कोई भी रेल से संबंधित मामला है, उसके प्रशासन से संबंधित है, महापत्तन से संबंधित है, या खान या तेलीय क्षेत्र से संबंधित है, तो जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, समुचित सरकार, वह केंद्र सरकार होगी, अन्य मामलों में राज्य सरकार होगी। दूसरा आता है परिभाषा में बालक, कि बालक चाइल्ड कौन होता है। तो बालक एक ऐसे व्यक्ति से अभिप्रेत है जिसने अपनी उम्र का चौदह वर्ष पूरा ना किया गया हो। मतलब कोई भी व्यक्ति जिसने चौदह वर्ष की आयु कंप्लीट ना की हो, वो चाइल्ड बालक की श्रेणी में आता है। तीसरा है दिन, डे। मध्य रात्रि से प्रारंभ होने वाली 24 घंटे की एक कालावधि से अभिप्रेत है। मिडनाइट के बाद का जो पीरियड है 24 आवर्स का, उससे डे कहा गया है। स्टैब्लिशमेंट, स्थापन, एक दुकान, वाणिज्य स्थापन, कार्यशाला, फार्म, आवासीय होटल, रेस्टोरेंट, भोजनालय, थिएटर या लोक मनोरंजन का अन्य स्थान को सम्मिलित किया गया है। ये सभी चीज़ें हैं वो स्टैब्लिशमेंट स्थापन में आती हैं। फैमिली, कुटुंब। सेक्शन टू क्लॉज फाइव में बताया गया है कि फैमिली, कुटुंब एक अधिभोगी के संबंध में वैयक्तिक पत्नी या पति यथास्थिति ऐसे व्यक्ति का या उसके बालकों, भाई या ऐसे बहन से अभिप्रेत है। तो ये व्यक्ति मिलकर फैमिली बनाते हैं। फिर आता है अधिभोगी, ऑक्यूपायर। एक स्थापन या एक कार्यशाला के संबंध में ऐसे व्यक्ति से अभिप्रेत है जो स्थापन या कार्यशाला के कार्यों पर अंतिम रूपेण नियंत्रण रखता है। पोर्ट अथॉरिटी, पत्तन अधिकारी एक पत्तन पर प्रशासन करने वाले किसी भी अधिकारी से अभिप्रेत है। विहित, प्रिस्क्राइब्ड, विहित धारा 18 के अधीन बनाए गए नियमों के द्वारा विहित से अभिप्रेत है। तो यहाँ पे हमें सेक्शन 18 का ध्यान रखना है कि सेक्शन 18 में प्रिस्क्राइब का क्या मीनिंग दिया गया है।
नेक्स्ट डेफिनेशन आती है सप्ताह वीक के बारे में। सप्ताह रविवार की मध्य रात्रि से या ऐसी अन्य रात्रि से जिसे निरीक्षक द्वारा एक क्षेत्र विशेष के लिए लिखित तौर पर अनुमोदित किया जाए से प्रारंभ होने वाले सात दिनों की एक कालावधि से अभिप्रेत है। तो अगर हम लोग जनरल बात करते हैं, सामान्य तौर पर सप्ताह शुरू होता है रविवार में रात के 12 बजे के बाद अगले सात दिनों के लिए, तो उसे हम लोग वीक या सप्ताह कहते हैं। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि किसी जगह पे जो इंस्पेक्टर है वो सप्ताह को अलग किसी वार से शुरू कर दे, तो जो भी वह दिन तय करता है उसकी मध्य रात्रि के पश्चात सात दिनों तक जो काउंट होंगे उन्हें हम सप्ताह या वीक कहते हैं। नेक्स्ट आती है वर्कशॉप, कर्मशाला। किसी भी परिसर उसकी प्रसीमाओं को सम्मिलित करने वाली से अभिप्रेत परिसर नहीं आता है जिस पर तत्समय के लिए कारखाना अधिनियम की धारा 67 के उपबंध लागू होते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि जो सेक्शन टू है उसमें टोटल दस परिभाषाएँ बताई गई हैं और उन दस परिभाषाओं में बताया गया है कि आ, किस परिभाषा का क्या मीनिंग है। तो इसमें हमने देखा समुचित सरकार, बालक, दिन स्थापन, कुटुंब, अधिभोगी, पत्तन अधिकारी, विहित, सप्ताह और कर्मशाला, ये सभी डेफिनेशंस बताई गई हैं। नेक्स्ट हमारा आता है पार्ट टू, भाग दो, prohibition of employment of children in certain occupation and process. कतिपय उपजीविकाओं तथा प्रक्रियाओं में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। इस भाग में हम लोग सेक्शन तीन, सेक्शन चार और सेक्शन पाँच, ये तीन धाराएँ पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं हम लोग धारा तीन के बारे में। धारा तीन की जो हेडिंग है वो है prohibition of employment of children in certain occupation and process. कतिपय उपजीविकाओं तथा प्रक्रियाओं में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। इस धारा के अनुसार किसी भी बालक को अनुसूची के भाग क में उपवर्णित किसी उपजीविका में या किसी कार्यशाला में न तो नियोजित किया जाएगा और न ही काम करने दिया जाएगा। तो जो अनुसूची दी गई है उसका जो भाग एक है, भाग क है, उसमें बहुत सारे पा वो बताए गए हैं पार्ट ए में, उन नियोजनों में किसी भी जो बालक है उसको नियोजित नहीं किया जाएगा। जो पीछे शेड्यूल दी गई है उसमें हम लोग देखते हैं कि जो पार्ट ए है, भाग क है, उसमें कुछ जो उपजीविकाएँ दी गई हैं वो है रेल मार्ग द्वारा यात्रियों, माल या मेलों का परिवहन, रेल परिसरों में सिलेंडर, एक धुआँ युक्त खड्डे की सजाई या इमारत संक्रिया, एक गतिशील रेलगाड़ी के अंदर या बाहर या एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म से विक्रेता की गति या स्थापन के किसी दूसरे कर्मचारी अंतर्विष्ट करते हुए रेलवे स्टेशन पर स्थापन को चलाने वाले कार्य, एक रेलवे स्टेशन के निर्माण से संबंधित कार्य या किसी दूसरे कार्य के साथ जहाँ रेल मार्गों के सन्निकट या उनके बीच में किया जाता है, किसी भी पत्तन की परिसीमाओं के भीतर पत्तन अधिकारी, दुकानों को अस्थायी अनुज्ञप्ति, पटाखों तथा आतिशबाजी से संबंधित विक्रय कार्य हेतु और उपशमन और वधशालाएँ। तो ये जो सात प्रकार के नियोजन दिए गए हैं उनमें ऑक्यूपेशंस हैं, उनमें या फिर उनसे रिलेटेड कोई भी अगर प्रोसेस है तो वहाँ पे किसी भी बालक को नियोजित नहीं किया जाएगा, जो कि हमारे सेक्शन तीन में बताया गया है। सेक्शन तीन में नीचे एक परंतु दिया गया है, जिसके अनुसार परंतु इस धारा में की कोई भी बात किसी ऐसी कर्मशाला को लागू नहीं होगी जिसमें कोई प्रक्रिया अधिभोगी द्वारा केवल अपने कुटुंब की सहायता से स्थापित किए गए किसी भी स्कूल द्वारा या सरकार से सहायता या मान्यता प्राप्त करके चलाई जाती है। तो यहाँ पे ये कुछ अफवाह दे दिए गए हैं। इन परिस्थितियों में जो बच्चे हैं उनको उपजीविका या उसमें प्रक्रियाओं में नियोजित किया जा सकता है और इस अपवाद के अलावा भाग ए में दिया गया कोई भी जो उपजीविका है उसमें किसी भी बालक को नहीं लगाया जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा सेक्शन फोर। सेक्शन फोर बात करता है power to amend the schedule की जो अनुसूची दी गई है उस अनुसूची में जो संशोधन है उसको करने की शक्ति। तो इस धारा के अनुसार केंद्रीय सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा तीन महीने से कम नहीं वैसा करने के लिए अपने आशय की सूचना देने के बाद समान अधिसूचना द्वारा अनुसूची की किसी उपजीविका या प्रक्रिया को जोड़ सकेगा और उस पर अनुसूची को तदनुसार संशोधित किया हुआ समझा जाएगा। नेक्स्ट आता है section five, child labour technical advisory committee, बाल श्रम तकनीकी सहायता समिति। इस धारा के अनुसार केंद्रीय सरकार राजपत्र में अधिसूचना द्वारा अनुसूची के उपजीविकाओं के अतिरिक्त प्रयोजन के लिए केंद्र सरकार को सलाह देने के लिए बालक श्रम तकनीकी समिति इस धारा के बाद में किसी समिति के रूप में निर्देशित किया गया है, कही जाने वाली एक सलाहकार समिति का गठन कर सकेगा। तो यह जो पावर दी गई है समिति को, टेक्निकल एडवाइजरी जो कमेटी है उसको बनाने की जो पावर दी गई है वो केंद्र सरकार को दी गई है, सेंट्रल गवर्नमेंट को। उपधारा दो के अनुसार समिति में एक अध्यक्ष और दस से अधिक ऐसे दूसरे सदस्य होंगे जिनका नियोजन केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा। एक चेयरमैन होगा और दूसरे अन्य दस व्यक्ति होंगे।
समिति वैसा बहुधा संव्यवहार कर सकेगी जैसा कि वह आवश्यक समझे और अपनी स्वयमेव प्रक्रिया का विनियमन करने की शक्ति रखेगी। उपधारा चार के अनुसार समिति यदि वैसा करना आवश्यक समझे तो एक या अधिक उप समितियों का गठन कर सकेगी और किसी ऐसी उप समिति के चाहे साधारण रूप से या किसी विशेष मुद्दे पर विचार करने के लिए किसी एक व्यक्ति को नियोजित कर सकेगी जो कि समस्या जो कि समिति का सदस्य नहीं है। उपधारा पाँच के अनुसार कार्यालय की कालावधि, कार्यालय में आकस्मिक रिक्तियों को भरने का ढंग और भत्ते, यदि कोई देय हो तो समिति के अध्यक्ष और अन्य सदस्य और सदस्य और शर्तें तथा निर्बंधनों जिनके अधीन रहते हुए समिति ऐसे किसी व्यक्ति को नियोजित कर सकेगी जो समिति का एक सदस्य नहीं होता है। इनकी इसकी उप समितियों के एक सदस्य के रूप में ऐसा होगा जैसा कि विहित किया जाए। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि जो भाग दो है, उस भाग दो में यह बताया गया है कि जो बालक है उनको कहाँ पर उनका नियोजन नहीं किया जा सकता, तो उसकी जानकारी देता है हमें पीछे जो अनुसूची दी गई है उस अनुसूची के भाग ए में। वहाँ पे बताया गया है कि सात तरीके के नियोजन बताए गए हैं जिन नियोजनों में किसी भी बालक का या फिर उन नियोजन से अगर कोई प्रोसेस प्रक्रिया है, उपजीविका या प्रक्रिया के लिए किसी भी बालक का नियोजन नहीं किया जाएगा। साथ ही वहाँ पर एक परंतु भी दिया गया है जिसके अनुसार अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो कि अपने कुटुंब की सहायता से ही उस प्रकार में से किसी प्रकार का वो चला रहा है, नियोजन चला रहा है, तो वह अपवाद की श्रेणी में आएगा। या फिर कोई ऐसा स्कूल है जो कि सरकार की सहायता या मान्यता से ऐसे किसी प्रकार के काम में लगा हुआ है, तो उन अपवादों को छोड़कर उन सात प्रकार के किसी भी उपजीविका या प्रक्रियाओं में किसी भी बालक का जो नियोजन है उसको प्रतिबंधित किया गया है। वह जो अनुसूची दी गई है उस अनुसूची में अगर केंद्रीय सरकार को लगता है कि कुछ और ऐसे उपजीविकाएँ या उनके प्रोसेस हैं जिनको जोड़ा जा सकता है, तो केंद्र सरकार उन्हें जोड़ सकती है। और केंद्र सरकार को एक यह भी पावर दी गई है कि वह एक बाल श्रम तकनीकी सलाहकार समिति बना सकती है और उस समिति को, समिति में एक अध्यक्ष होगा, दस अन्य सदस्य होंगे। अगर समिति को लगता है तो वह अपनी हेल्प के लिए उप समितियाँ भी बना सकती है। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं कि पार्ट वन और पार्ट टू, इसके बाद आता है पार्ट थ्री, भाग तीन। भाग तीन में सेक्शन छः से लेकर सेक्शन तेरह तक दिए गए हैं और इन सभी सेक्शंस में बताया गया है कि बालक के कार्य की शर्तों का विनियमन किस तरीके से किया जाएगा, regulation of conditions of work of children. और इन इस भाग को हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। आज तक के लिए हमने देखा पार्ट वन और पार्ट टू। धन्यवाद।